मिनटों में बनाएंगे malai se makhan और मक्खन से desi ghee, और कौन से बर्तन यूज़ करके कैसे आप मोटे मलाई निकाल सकते हो वो तरीका भी मैं आज सबको बताऊंगी। और दोस्तों बिल्कुल नए तरीके से सिर्फ एक हफ्ते की malai से एक किलो घी आज हम निकालेंगे। तो चले देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखो मैंने डेढ़ किलो जितना फुल फैट मिल्क लिए है। ये हमारे घर में रेगुलर जो दूध आता है वही दूध हमने लिए है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको उबालने के लिए छोड़ेंगे। यहाँ पे मैंने जो बर्तन लिए है ना, ये स्टील का बर्तन है, नीचे से मोटे है और साइड से थोड़ा पतला है। ऐसा बर्तन लेंगे ना तो हमारा मलाई बहुत ही अच्छा आता है। तो पहले हमने क्या किया है, दूध को अच्छे से उबाल लिए है। अभी देखो ये धीरे धीरे ऊपर उबाल रहा है। अभी क्या करेंगे, एक कलछी से दूध को अच्छे से ऊपर नीचे करके उबाल लेंगे। एक दो मिनट के लिए इसको अच्छे से इस टाइप का करेंगे तो इसके ऊपर देखो इतना झाग आ जाएगा। अभी एकदम मीडियम टू लो फ्लेम में कर देंगे और पाँच छः मिनट के लिए दूध को ऐसे ही उबालने के लिए छोड़ देंगे। कलची को ऊपर रखेंगे ना तो दूध का मलाई ऊपर नहीं आएगा और गिरेगा भी नहीं। तो देखो पाँच मिनट के बाद दूध हमारा फिर से अच्छे से उबल गया है और ये पहले से थोड़ा कम हो गया है, क्वांटिटी ज़्यादा कम नहीं हुआ है, बस थोड़ा सा। तो इसको अभी और एक दो बार हाई फ्लेम में उबाल लेंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर इसको गैस का फ्लेम ऑफ करके गैस के ऊपर ही ऐसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ऊपर एक जाली रख देंगे ताकि दूध के अंदर कुछ गिरे ना। तो एकदम जब दूध रूम टेम्परेचर पे आ जाए तब इसको फ्रिज में रख देंगे पाँच से छः घंटा के लिए। तो देखो पाँच से छः घंटा बाद मैं दूध को फिर से निकाल लिए है और इसके ऊपर का मलाई देखो कितना मोटा आया है और कलर भी देखो दोस्तों। तो मैं क्या किए हूँ, अभी एक नाइफ की सहायता से दूध के साइड का मलाई का इस टाइप का छुड़वा लेंगे और धीरे धीरे एक स्पैचुला लेके दूध के मलाई को हम निकालेंगे। दोस्तों यहाँ पे देखो कितने मोटे रोटी के जैसे मलाई आया है, आप देख के समझ सकते हो दोस्तों। और दोस्तों दूध में बहुत सारे विटामिन, प्रोटीन, कैल्शियम रहता है। तो दूध के मलाई अगर आप ज़्यादा निकालोगे ना तो सारे प्रोटीन कैल्शियम मलाई में आ जाता है, तो दूध का सारे विटामिन प्रोटीन एकदम ख़त्म हो जाता है। इसलिए रोज़ का मलाई ज़्यादा मोटा नहीं निकालना है, थोड़ा कम ही निकालना है। इससे दूध के प्रोटीन, फाइबर और कैल्शियम एकदम बरकरार रहता है। जो बच्चे बड़े जो जिसको आप खिलाओगे दूध, उसमें प्रोटीन, फाइबर, फैट, कैल्शियम सब जाएगा। तो देखो इसी टाइप का मैं एक हफ्ते के मलाई दो जगह स्टोर करके रखे थे, तो अभी इसको कढ़ाई में ले लिए हैं। दोस्तों मलाई को एकदम डीप फ्रीज में नहीं रखना है, फ्रीज़र में नहीं रखना है, नॉर्मल सा फ्रिज में स्टोर करके रखना है। तो मेरा यहाँ पे 7 दिन के मलाई है। तो अभी मैं गैस का फ्लेम को कर दी है ऑन और एकदम लो फ्लेम में करके मलाई को अच्छे से हाथ से फैला देंगे। और मैं यहाँ पे एक कप जितना बर्फ़ का टुकड़ा लिया है, एक एक करके आधा बर्फ़ का टुकड़ा मलाई के ऊपर इस टाइप का रख देंगे।
और बर्फ़ के टुकड़े रख के मलाई को बर्फ़ के टुकड़े के संग अच्छे से मिक्स कर देना है। ना ही मथना है और ना ही फेंटना है। गैस का फ्लेम है ऑन और मलाई भी धीरे धीरे देखो गर्म हो रहा है। साइड से देखो धीरे धीरे मलाई पिघलना शुरू कर दिया है। अभी क्या करेंगे, गैस का फ्लेम को कर देंगे बंद और फिर अच्छे से बर्फ़ के संग मलाई को अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसके अंदर जितने भी मोटा दाना रहे वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। और देखो यहाँ पे जितने भी आधा बचा हुआ बर्फ़ था उसको भी मैंने डाल दिए हैं। दोबारा सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और देखो यहाँ पे एक दो मिनट के लिए बर्फ़ को मैं मलाई के संग छोड़ देंगे ताकि बर्फ़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो दो मिनट के बाद मैं आपको दिखा रही हूँ, देखो बर्फ़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। अभी क्या करेंगे और एक मिनट के लिए ये मलाई को जो है ना और अच्छे से थोड़ा मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे ना दोस्तों तो बर्फ़ डाले हैं, ये बहुत ही जल्दी मक्खन निकलना शुरू कर देगा। तो यहाँ पे देखो अच्छे से मिक्स करना हो गया है। अभी मैं यहाँ पे और एक कप जितना नॉर्मल सा ठंडा पानी यहाँ पे दे देंगे और मक्खन को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखोगे ना पानी डालने के बाद मक्खन जो है ना, जितना भी मक्खन हमारा निकला है वो धीरे धीरे पानी के ऊपर तैरने लगेगा। तो अभी एक थोड़ा थोड़ा करके मक्खन को हाथ से लेंगे और इकट्ठा करते जाएंगे और इस टाइप का देखो मक्खन को दोनों हाथ के बीच में लेके दबा के इसका एक्स्ट्रा जो छाछ और दूध है ना इसको अलग कर लेंगे। और इसी तरह बाकी सारे मक्खन को भी दोनों हाथ में लेके इस टाइप का दबा दबा के इसका एक्स्ट्रा छाछ और दूध जो है इसको अलग कर लेंगे। दोस्तों इसी टाइप हम सारे मक्खन को अलग करके दूसरे एक बर्तन में लेते जाएंगे। और दोस्तों अगर आप मक्खन का गोला बनाना चाहते हो ना तो इस टाइम मक्खन को और थोड़ा दो तीन मिनट के लिए फेंटना होगा। तो मुझे गोला बनाना नहीं है, मुझे तो खाली मक्खन निकालने का मतलब है। बस ये जो छाछ और दूध है ना, आप इसको पनीर भी बना सकते हो या कढ़ी भी बना सकते हो। और देखो दोस्तों कितना सारा मक्खन भी निकला है सिर्फ एक हफ्ते की मलाई से। तो दोबारा मैं वही कढ़ाई को साफ करके ले लिए हैं और ये मक्खन को कढ़ाई में डाल दिए हैं। अभी गैस का फ्लेम को भी कर देंगे ऑन और एकदम हाई फ्लेम में एक मिनट के लिए मक्खन को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। जब देखोगे मक्खन धीरे धीरे मेल्ट होना शुरू कर दिया है ना, तब क्या करेंगे, गैस का फ्लेम को कर देंगे मीडियम टू लो पे और कलछी से अच्छे से मक्खन को मिक्स करेंगे ताकि बहुत ही जल्दी ये मेल्ट होके घी के फॉर्म में आ जाए। दोस्तों एक बार मेरे तरीके से ये घी बनाने का तरीका ज़रूर अपना के देखना, यकीन नहीं होगा आप एक हफ्ते के मलाई से एक किलो जितना घी निकल पाओगे। देखो दोस्तों धीरे धीरे हमारा कितना घी निकला है और इसका कलर भी देखो कितना प्यारा आया है। तो देखो दोस्तों मेरा पूरा घी जो निकल गया है और इसका खुरचन के कलर भी देखो थोड़ा सा भी जला नहीं है और हमारा कढ़ाई ना ही गंदा हुआ है और ना ही ख़राब। तो घी को छानने के लिए मेरे पास यहाँ पे देखो ये छन्नी है, इसको मैं अच्छे से आग में जला दूंगी ताकि इसके अंदर जितना भी गंदगी है वो निकल जाए और अभी इसको ठंडा करके पानी से अच्छे से धो के साफ़ कर लेंगे तो हमारा छन्नी भी अच्छे से साफ़ हो जाएगा। तो इस इस टाइम हम क्या करेंगे, छन्नी से सारा जो घी है उसको निकाल लेंगे। दोस्तों आप देखो घी का कलर और खुरचन का कलर दोनों ही कितना प्यारा है। अगर आप ज़्यादा खुरचन को और पकाओगे ना तो ये थोड़ा डार्क हो जाएगा और घी का कलर भी इतना प्यारा नहीं आएगा। तो देखो दोस्तों यहाँ पे ये जो मेरा कटोरी है एक किलो का कटोरी है, तो देखो 500 से भी ज़्यादा घी यहाँ पे हमारा निकला है। दोस्तों ये जो खुरचन है इसे आप मिठाई भी निकाल सकते हो। अगर आप खुरचन को ज़्यादा पकाओगे ना तो आपका कढ़ाई ज़्यादा गंदा हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो मेरा कढ़ाई तो उतना गंदा नहीं हुआ है, एकदम शीशे का तरह चमक रहा है ना। देखो थोड़ा सा भी गंदा नहीं हुआ है और ना ही जला है। अगर आप ज़्यादा पकाओगे ना तो आपका खुरचन भी थोड़ा जल जाएगा और कढ़ाई भी गंदा हो जाएगा। तो इस टाइम में आप क्या करोगे, कढ़ाई को साफ़ करने के लिए खुरचन के ऊपर थोड़ा सा सादा सूखा मैदा या आटा इस टाइप का मिक्स कर देना। तो क्या होगा, आपका कढ़ाई बहुत ही जल्दी साफ़ हो जाएगा। इसी टाइप का इसके ऊपर थोड़ा सा आटे का डस्टिंग कर देना और अच्छे से मिक्स कर देना, तो आपका कढ़ाई बहुत ही जल्दी एकदम साफ़ हो जाएगा। दोस्तों मेरा आज का ये तरीका कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, और अगर अच्छा लगे तो एक लाइक करना और चैनल में न्यू फ्रेंड्स हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे, बाय बाय, टेक केयर।